Good morning dear friends and greetings in Jesus name. This is a new day. सुप्रभात मेरे मित्रो और प्रभु येश्व मसी के नाम में मैं आप सब का विवादन करता हूँ और ये एक नया दिन है. और मुझे पूरी आशा है कि इस हफ़ते में जिन बातों पर हम मनन कर रहे हैं वो आपको याद है. और हम इस बात पर मनन कर रहे हैं कि कैसे परमेश्वर हमारे विश्वास की परिक्षा लेता है. पहले हमने देखा कि एक अग्याद की परिक्षा परमेश्वर लेता है. और परमेश्वर ने इबराहिम को बुलाया और कहा एक स्थान पर तुझे मैं भेजूँगा, तुझा निकल जहां मैं भेजूँगा. और वो एक परिक्षा थी अग्याद की. और एक दूसरी परिक्षा जो परमेश्वर लेता है वो है देरी की परिक्षा. और परमेश्वर ने इबराहिम को मिरास में एक भूमी का वाच्छा बांदा. और ये वादा किया कि ये भूमी तुझे तेरे मिरास में मैं दे दूँगा. और ये मिरास में तुझे दूँगा तेरे और तेरे वंसजो के लिए. और ये दूसरी रीती से परिक्षा लेता है और एक तीसरा तरीका है जिससे परमेशव परिक्षा लेता है और वो है असंभव का परिक्षा और ग्यारवा और बारवा वचन इबराणयों की पत्री ग्यारवा ध्याय विश्वास से सारा ने आप बूड़ी होने पर भी गर्वधारन करने की सामर्त पाई क्योंकि उसने प्रतिग्या करने वाले को सच्छा जाना था इस कारण एक ही जन से जो मरा हुआ सा था आकाश के तारो और समुद्र के तीर के बालू के समान आंगिनत वंश उत्पन हुए और इब्राहिम को परमेश्वर ने एक वाचा दिया एक वादा दिया सारा के दौरा मैं तुझे एक संतान दूँगा और परमेश्वर ने काफी लंबा इंतजार किया कि वाचे के बेटे को इस संसान मिला है और वो इतनी देर तक परमेश्वर ने इंतजार किया कि मानेविये रूप से अगर कहें तो उस वक्त तक जब ये असंभव हो गया और जब कभी भी इब्राहिम के सामने वो परिक्षा आती थी कि वो हार माल ले तब वो उन बातों को और उस रीती उन परिस्थियों को याद करता था कि किस रीती से परमेश्वर ने अभी तक उसका मांग दर्शन किया इंतारों तले और उन तारों के नीचे खड़ा होकर परमेश्वर ने इस बात का हिया वर उस रोसा उसे दिया क्यों पर देख और इसी रीती से तेरा वंश भी होगा और इसका मतलब था कि इबराहिम के वन्शज उन तारों के समान गिंती में होंगे और इबराहिम ने उस असंभव बात पर विश्वास किया और हम सब जानते हैं परमेश्वर ने जैसा कहा वैसा ही किया क्या आपको पता है इबराहिम ने कितनी साल इंताज इंतजार किया 25 साल तक उसने इंतजार किया 75 साल की उम्र में जब कोई भी पुरुष के लिए बच्चा उत्पन्य करना संभव है तक उपरमेश्वर ने वादा किया कि मैं तुझे एक संतान दूंगा लेकिन सारा के दौरा कोई भी बेटा नहीं आया 25 और सालों तक इबराहिम ने इंतजार किया और मसीही विश्वास एक विश्वास है ऐसे परमेश्वर पर जिसके दौरा हर एक बात संभव है और मान वियरीती से अगर बात करें तो एबराहिम और सारा दोनों ने पुत्र या संतान उत्पन करने की उम्र सीमा को बहत पहले ही पार कर चुके थे मसीही विश्वास एक ऐसा विश्वास है एक ऐसे परमेश्वर पर जिसके लिए हर एक बात संभव है और इसलिए कैसे हम उस असंभव की परिश्वा का सामना करेंगे और कम से कम तीन अच्छे उधारण हम इस पवितर शास में हैं पहला अब्राहिम और इसके बाद मनोहा और उसकी माँ उसकी पत्नी जो की सैमसून के माता पिता थे और नए नियम में जकिराया जो की याजग था और उसकी पत्नी इलिजबेट और इन सब ने अपने संतान उत्पन्य करने की सीमा को कई पहले पार कर चुके और कम से कम ये तीन उधारण हमारे सामने हैं कि परमेश्वर के लिए कुछ भी असंभव नहीं और इसलिए हमें इस परमेश्वर पर ये विश्वास रखना है कि ये वही परमेश्वर है जो कभी ना बदलता है जो जैसा कल था वैसा ही आज है और वैसा ही रहेगा और जो चोहती परिक्षा या अंतिम परिक्षा है वो परिक्षा है कि परमेश्वर अपने ही इक्षा को कैसे उसके विपरीत कार्यों को करता है उधारन के रूप में हमारे पास क्या है और वाचे या वादे का पुत्र इसहाक इबराहिम को परमेश्वर दे रिया और वो उपने मानवरीती से बड़ा हुआ और वो इस चीज का सबूत था कि परमेश्वर का उदेश ये पूरा होगा ये वो पहला वादा था और ये पूरा हो गया लेकिन उस वादे के साथ कई और दूसरे वादे थे जो साथ में दिये गए कि इबराहिम की संतान उन तारों के समान होगी जो आस्मान में है या उस रेत के समान जो समुद्र में पाई जागी और गिंती में अंगिनत और वो पुरी पृत्वी को भर देंगे और यहां पर से विसाग को दिया गया और यहां पर उसकी शादी भी नहीं हुई है लेकिन यह इस हाख इस बात का सबूत था कि परमेश्वर अपनी क्षाओं और योजनाओं को पूरा करेगा परमेश्वर के पास वो सामर्त है इस बात को करने का लेकिन अच्छानक से अच्छानक से वो तलवार अबराहिम के ऊपर गिरती है और परमेश्वर ने जो प्रकाशन दिया उसकी विपरीद किरा प्रकाशन क्या है कि इस हाग के द्वारा ही तेरा वन्शा वली आगे बढ़ेगी और अच्छानक से परमेश्वर की ओर से यह वो चनाता है कि इस हाग को वली के रूम में चड़ा दे क्या ऐसा ही आपको महसूस होता है कई बार परमेश्वर की एक आग्या जो कि परमेश्वर के वादे के विपरीत परमेश्वर देता है परमेश्वर का वादा तो यह वादा है कि इस हाग के द्वारा ही तेरा वन्श अंगिनत रूप से बढ़ता चला जाएगा और अभी तो इस हाग की शादी भी नहीं हुई है और उस शण वो आग्या परमेश्वर की ओर से आई कि अपने पुत्र को ले जा एक लौता पुत्र जिससे तू प्रेम रखता है और इस पुत्र को एक होममली के रूप में मुझे दे दे और एक ऐसा स्थान और चोटी जो मैं तुझे दिखाऊंगा कई बार तो हम यह सोचते हैं किस प्रकार का परमेश्वर हमारे पास है लेकिन मेरे मित्रो किर्पिया याद रखिये कि परमेश्वर कोई मनुष्य नहीं और क्यूंकि वो परमेश्वर है उसके लिए हर एक बात संभव है और कुछ भी संभव है और किसी भी समय वो संभव करता है और ऐसा ही आव और भरोसा आप परमेश्वर के लिए रखिए और जब हम उस रीती से महसूस करते हैं जो इबराहिम ने महसूस किया और तब हम पहला सवाल ये पूछते हैं कि परमेश्वर क्या ये तू है या मेरी कोई सोच है और मुझे पता हम में से जादा तर क्या करेंगे ये तो कोई सपना है ये सच नहीं है और ये तो गलत है लेकिन इबराहिम ने दो बातों को किया और यही मैं कहना चाहता हूँ कि हमें क्या करना है जब विश्वास का परिक्षा आती है और एक आग्या के साथ पहली बात और उत्तर इस बात में या उस परिक्षा का समधान इसमें नहीं है कि आप परमेश्वर को छोड़ दे और हम परमेश्वर से कहते हैं परमेश्वर तु परमेश्वर नहीं और पता नहीं तु किस प्रकार की बातों को कहता है और इसके माद परमेश्वर को छोड़ देते हैं और होने दे परमिश्वर आपको कोई भी वादा दे और इससे पहले आगे बढ़कर इससे पहले की वो वादा पूरा हो और उसी परमिश्वर से एक आग्या आती है जो आग्या उस वादे की विपरीत दिखती है अगर मैं इस आग्या को मानू तब वो परमिश्वर का पहला वादा पूरा ना होगा और यह स्वभाविक है हम सब के लिए सोचना और हार मान जाना लेकिन यहां पर शिक्षा क्या दिया गे कि हार ना माने कि परमिश्वर तो परमिश्वर है कि वो कोई मनुष्व नहीं कि वो जूट बोलेगा वो तो वो करेगा जो उसने कहा है और इसलिए हार ना माने और इसलिए अब्राहिम ने हार नहीं माने और दूसरी बात इस बात को हमेशा सुनेश्वर जाने और समझे कि एक कदम आपके सामने साफ है और हुने दे परमेश्वर उसे कहे कि ये वो कदम है जो तुझे उठाना है और ऐसा ही करें किसी हिचकी चाहट के बिना लेकिन इस बात को सुनेश्वर कर ले कि परमेश्वर ही है जो आप से बात कर रहा है और जब इस बात को आप सुनुश्वर कर ले और एक भी मिनिट का आप देरी ना करे उस साफ कदम को आप उठाएए और भविष के परिणामों के लिए आप घबराए नहीं क्योंकि परमेश्वर उन सारी बातों की चिंता करेगा क्योंकि वो परमेश्वर है और मेरे मित्रों और इसी रीती से परमेश्वर हमारे विश्वास की परिक्षा लेता है हम इब्राहिम नहीं है और इब्राहिम तो ही आफ के संग खड़ा रहा और उसने वैसा ही किया जो परमेश्वर ने उसे आग्या दिया करने के लिए और इसाक जीता गया और आज के दिन हर एक देश में कम से कम एक छोटा समू यहूदियों का है और इनी सारे देशों से उनीस तो आटालिस में ने नहीं होता दिया गया कि वो वापस अपने देश चले आएं पर मेश्वर विश्वासी हो गया है और वो जिसने आपको बुलाया है वो विश्वासी हो गया है और इस पर संधे ना करें आज्याकारी बने रहें परमेश्वर काशी शाप सब के उपर हमारे प्रिय परमेश्वर हमें तेरे पवितरात्मा का आवश्चता है और कई बार पवितरात्मा के बिना हम उन बातों को नहीं कर सकते हैं जो परमेश्व पिता हम से चाहता है लेकिन पवितरात्मा के साथ और पवितरात्मा के द्वारा हम उन सारी बातों को कर सकते हैं जो कि दूसरी बजाओं से हमारे लिए संभव है करना और जब ऐसा लगता है कि मानो अप परमेशर अपने वादे की विपरीत बात करता है हम इस बात को समझे और जाने कि वो सिर्फ हमारी परिक्षा ले रहा है होने दे हम तेरे प्रतिव शुआसी योग ये बने रहे हैं क्योंकि यही तेरा वच्चन हमें बताता है क्योंकि जो वादा जिसने तुझे यह वादा किया है जिसने तुझे बुलाया है वो विश्वासी हो गी और धन्यवाद, येश्व के नाप, आमें मेरे प्रियमित्र और परमेश्वर आप सबको आशीछ दे ये एक महान दिन है परमेश्वर की सेवा आप करें परमेश्वर के प्रति विश्वासियों के वने उस पर भरुसा रखे आमें